प्रिय शिक्षार्थियों, नैतिक शिक्षा की इस कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम नैतिक शिक्षा के पाठ चार के अंतर्गत आने वाले गीता के दो श्लोकों का शब्दार्थ लेखन करेंगे, यानी कि उनके शब्दार्थों को लिखेंगे। पर उससे पहले कि हम पाठ पढ़ें, श्लोकों को अच्छे से एक बार उनका शाब्दिक अर्थ देख लेते हैं, श्लोकों को पढ़ लेते हैं। तत्पश्चात उनके शाब्दिक अर्थ यानी कि शब्दार्थ लिखेंगे, हिंदी अर्थ लिखेंगे, उसके बाद ही हम पाठ चार को पढ़ेंगे। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतुर्भूर्मा ते संगो असत्व अकर्मणि। यह पहला श्लोक इसमें दिया हुआ है। इसमें श्री कृष्ण अर्जुन को कर्म की महत्ता समझाते हुए कहते हैं। आप इसका सिर्फ शब्दार्थ ही लिखेंगे, परंतु एक बार श्लोकों को देख लेते हैं। शब्दार्थ तभी लिखे जा सकते हैं जब हमने कुछ पढ़ा हो, श्लोक के बारे में हम जानते हों, क्योंकि ये शब्दार्थ जो है परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर जो लिखा है मैं उसी को पढ़ रहा हूँ ताकि आप बेहतर तरीके से समझ सकें। देखें, यह भगवत गीता का एक महत्वपूर्ण श्लोक है। सबसे पहले हम इसके शब्दों का संधि विच्छेद कर लेते हैं, क्योंकि श्लोक को पढ़ना हो तो उसमें कुछ शब्द जुड़े हुए होते हैं, तो हमारा फ़र्ज है कि हम पहले इसके संधि छेद करें, और ये पहला हमारा कार्य भी रहता है। संधि विच्छेद करेंगे तभी एक एक शब्द का अर्थ हम समझ पाएंगे, ताकि फिर शब्द शब्द करके समझना आसान हो जाए। जैसा मैंने कहा वैसे ही यहाँ पे लिखा हुआ है। यह भगवत गीता का एक महत्वपूर्ण श्लोक है। सबसे पहले हम इसके शब्दों का संधि विच्छेद कर लेते हैं ताकि फिर शब्द शब्द करके समझना आसान हो जाए। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, कर्मणि एव अधिकारः ते, जो इसका संधि छेद है श्लोक का, कर्मण्येव कर्मण्येवाधिकारस्ते, इसका संधि छेद क्या हुआ, कर्मणि एव अधिकारः ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतु, विसर्ग है यहाँ पे, कर्म फल हेतु भूः मा ते संगः अस्तु अकर्मणि। अब इसके इन संधि विच्छेद वाले शब्दों का अर्थ देख लेते हैं। अब यहाँ हम एक एक शब्द का अर्थ कर लेते हैं। लिखा है कर्मणि, कर्मणि क्या है, सप्तमी का एक वचन। कर्मन यानी कर्म शब्द सप्तमी का एक वचन, सप्तमी के एक वचन का रूप है ये। कर्म, इसका अर्थ होता है कर्म में, एव का अर्थ क्या होता है, ही, अधिकार अधिकार, ते तुम्हारा। यह तब शब्द का वैकल्पिक यानी दूसरा रूप होता है। तब शब्द जो है उसका वैकल्पिक रूप है ये।
तब षष्ठी का एक वचन होता है तो ये भी ते मने तुम्हारा, इसका अर्थ भी होता है तुम्हारा और तव का अर्थ भी होता है तुम्हारा। तभी लिखा हुआ है यहाँ पर कि यह तव शब्द का वैकल्पिक यानी कि दूसरा रूप है। अब आगे देखें इसमें इसमें लिखता है माँ माँ का अर्थ होता है ना ना कि मत नहीं। फलेशु फल शब्द का सप्तमी बहुवचन का रूप, इसका अर्थ हुआ फलों में, फले होता है फल में, फिर फलयो दो फलों में, फलेशु फलों में, सभी फलों में, माने बहुवचन का रूप है। कदाचन कभी भी या कतई, माँ मत या नहीं, जैसे मैंने ऊपर भी बताया आपको। कर्म फल हेतु, कर्म के फलों का हेतु अर्थात कारण। अब इसको यहाँ आंग्ल भाषा के माध्यम से समझाने की कोशिश की गई है, instrument of generating results of karmas, अर्थात कर्म के जो फल हैं उसका कारण, उसका इंस्ट्रूमेंट, कि ये जो कर्म का फल मिला है ये मेरे कारण ही हुआ है, मैं ही हूँ जिसकी वजह से ऐसा हुआ है, मैं नहीं होता तो ऐसा नहीं होता। तो इसको ये समझाने की कोशिश की गई है कि आपके अंदर मैं ना आ जाए, आप काम तो करें लेकिन इस काम को मैं ही कर सकता हूँ, मैंने ही किया तभी करके ऐसा हुआ, इस तरह की भावना ना आए। इसलिए पहले ही कह दिया कि यह गीता का एक महत्वपूर्ण श्लोक है। यह कर्म करने के प्रति आदमी को प्रेरित करता है, परंतु वह आदमी कर्म के फल का कारण अपने आप को ना समझ बैठे, इसलिए उसे रोकता भी है। अब आगे क्या कहता है, भूह होवो या हो, यह भू धातु का रूप है जो कि माँ यानी कि मत के साथ प्रयुक्त होने वाला विशिष्ट एक खास धातु रूप होता है, जिसे लुंग लकार कहते हैं। आपने इन्हें नहीं पढ़ा है, जो स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता, इसलिए मैंने यहाँ लिखा ये स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता। हम पांच ही लकार पढ़ते हैं और संस्कृत में ग्यारह लकार होते हैं। इसमें से एक लेट लकार जो कि वेदों में प्रयोग किया जाता है और बाकी दस लकार जो लौकिक संस्कृत में है, परंतु हम पांच ही लकार पढ़ते हैं, लट, लोट, लंग, लृट और विधिलिंग। ये लुंग लकार है, ये भूतकाल अर्थ में प्रयोग होता है, इसीलिए आप मैंने कहा कि आपने इसे नहीं पढ़ा है। इसका प्रयोग ही आगे का अ हटाकर माँ यानी मत शब्द के साथ की जाता है। जैसे अभूह हमने पढ़ा है लंग लकार मध्यम पुरुष का एक वचन, उसके आगे का अ हट गया तो क्या बच गया, भूह ही बच गया। तो इसलिए कहा गया है कि अ हटाकर किया जाता है। बोलता है इसका अर्थ क्या हुआ, इसका अर्थ हुआ कि इस काम को मत करो, अमुक क्रिया को मत करो, मा कुरु मत करो, जैसे कोलाहलम मा कुरु, शोर मत करो, रोकने अर्थ में प्रयोग होता है यहाँ पर। अब आगे लिखता है, अतः माँ भू का अर्थ है मत हो वो, अर्थात कारण मत बनो, माँ मत नहीं, ते तेरा, संग संग साथ या आसक्ति लगाव, अस्तु हो, अकर्मणि अकर्मन यानी अकर्म शब्द सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप, यानी कि अकर्म में यानी कर्म नहीं करने में।
तो कुल मिलाकर इसका अर्थ हुआ, तेरा अधिकार कर्म में ही है, फलों में नहीं। तू कर्म फल का कारण मत बन, यानी कर्म करने से जो फल उत्पन्न हो रहा है खुद को उसका कारण या इंस्ट्रूमेंट मत समझ, ये गलती है तेरी। तथा तेरा संग यानी साथ, ये श्री कृष्ण जी अर्जुन को कह रहे हैं, तेरा साथ जो तेरा संग है अकर्म में भी ना हो, यानी तू ये सोचकर भी मत बैठ जा कि कर्म करने से क्या लाभ, अतः कर्म को ही त्याग दूं, छोड़ दूं। अर्थात आदमी ऐसा बैठ सोच करके ना बैठ जाए कि कर्म करूं ही क्यों, मैं कर्म बंधन में पड़ूं क्यों, मैं काम ही क्यों करूं, सारे काम ही छोड़ देता हूं, तब भी जो जीवन है वो नहीं चलेगा। अर्थ तो आपने देख ही लिया, एक एक शब्द जो इसमें था अपने आप में महत्वपूर्ण है, लेकिन यह श्लोक इतना महत्वपूर्ण इसलिए बन पड़ा है क्योंकि यह कर्म करने को तो प्रेरित करता ही है, साथ ही कर्म करने में होने वाले विकारों से भी बचा कर रखता है। अर्थात कर्म करने से जो विकार उत्पन्न होते हैं उनसे भी बचा कर रखता है। कर्म करने से क्या विकार होंगे, अब एक उदाहरण से देखते हैं हम। कर्म करने से विकार क्या होते हैं। हमने कोई काम किया और हमें उम्मीद थी कि उसका हमें ये फल मिलेगा, और यदि वो फल, वांछित फल जो हमने चाहा है वैसा नहीं मिला तो उससे क्या होगा, हमें दुख होगा। तो उसी को विकार कहा गया है। दुख से तो छुटकारा पाना चाहता है व्यक्ति। अगला श्लोक है, वासांसि जीर्णानि यथा विहाय गृह्णाति न क्षम्यतामिति नवानि गृह्णाति नरः अपराणि तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि संयाति नवानि देहि। नरो अपराणि है श्लोक में, यहाँ इसको संधि करके लिखा हुआ है श्लोक में, यहाँ मैंने तोड़ तोड़ के लिखा हुआ है इसे। अब आप जो असली काम करेंगे वो क्या है, श्लोकों के शब्दार्थ। सबसे पहले इस श्लोक का हम हिंदी अनुवाद देख लें। वासांसी कहते हैं वस्त्रों को। इसमें कहा गया है कि जिस प्रकार मनुष्य पुराने, फटे पुराने, अर्थात कपड़े जब उसके पुराने हो जाते हैं या फट जाते हैं तो उन्हें उतार करके नए कपड़े पहन लेता है, वैसे ही जीवात्मा जो है, जो आत्मा है, वह भी क्या करता है, जब शरीर जो है जीर्ण हो जाता है, पुराना हो जाता है, तो उसे छोड़ करके नए शरीर को धारण कर लेती है। बस इतनी सी बात यहाँ पे कही हुई है। अब आगे देखते हैं शब्दार्थ। आप अपनी नोटबुक पे ऊपर लिख लेंगे कक्षा कार्य, पाठ की संख्या, पाठ का नाम, और लिखेंगे नीचे श्लोकों के शब्दार्थ। जैसे यहाँ दिया हुआ है वैसे लिखेंगे। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। उसके आगे शब्दार्थ लिखेंगे, से कर्मणि कर्म में, एव ही अधिकारः अधिकार, ते तुम्हारा, मा मत या नहीं, फलेषु फलों में, कदाचन कभी भी। फिर माँ शब्द है, मत बार बार प्रयोग हुआ है। कर्म फल हेतु, कर्म के फल का हेतु अर्थात कारण, अर्थात का त हलंत होगा, उसे आप हलंत लगा कर लिखें। भूह बनो या होवो, ते तुम्हारा, संगह आसक्ति लगाव, अस्तु होवे, अकर्मणि अकर्म में, अकर्म का अर्थ होता है कर्म बंधन रहित, जैसे मैंने आपको श्लोक में समझाया भी है कि कर्म ना करने में। वासांसी जीर्णानि यथा विहाय, दूसरा श्लोक लिखेंगे, फिर उसके अर्थ लिखेंगे। वासांसी बोलते हैं वस्त्र या कपड़े, बहुवचन है ये। जीर्णानि पुराने, यह भी बहुवचन है, फटे पुराने। यथा का अर्थ होता है जिस प्रकार, विहाय त्याग कर या छोड़कर। नवानी नए बहुवचन है। गृहणाति धारण करता है। वासांसी जीर्णानि, यहाँ जीर्णानि का जो विशेष्य है वह वासांसी है और जीर्णानि विशेषण, क्यों कपड़े कैसे हैं? पुराने, तो पुराना क्या हुआ? विशेषण। अब नवानी नए क्या कपड़े, गृहणाति धारण करता है। तथा उसी प्रकार यहाँ श्री कृष्ण अर्जुन को ये समझाते हैं कि जिस प्रकार व्यक्ति पुराने वस्त्रों को त्याग कर नए धारण करता है, जीवात्मा भी पुराने शरीर को छोड़कर के नए शरीर में चला जाता है, तो मृत्यु से क्यों घबरा रहे हैं आप? आप युद्ध के लिए प्रेरित हो जाइए, युद्ध करिए आप, ये आपका कर्म है। लेकिन युद्ध करने के बाद जीत तुम्हारी ही होगी, इस बात पर कोई चर्चा नहीं कर सकता मैं, क्योंकि आप जैसा कर्म करेंगे वैसा आपको फल मिलेगा। और रही बात मृत्यु की, तो मृत्यु निश्चित है। मृत्यु निश्चित है, क्यों निश्चित है? क्योंकि जैसे आप पुराने कपड़ों को उतार करके नए पहन लेते हो, आत्मा भी शरीर, पुराने शरीर को छोड़ करके नए शरीर में प्रविष्ट हो जाती है। तो आप सिर्फ अपना कर्म करिए। तो आगे चलते हैं। नवानी गृह्णाति की हम बात कर रहे थे। गृह्णाति का अर्थ होता है धारण करता है, तथा उसी प्रकार संयाति का अर्थ भी होता है ग्रहण करना, धारण करना, धारण करता है। नरा व्यक्ति, अपराणी दूसरे, शरीरानी शरीरों को, अन्यानी का अर्थ भी दूसरे होता है, देही बोलते हैं जीवात्मा को। तो यहाँ तक आपका काम है, आप इसे अपने अपनी नोटबुक्स में नोट कर लेंगे वर्ड मीनिंग्स को। उसके बाद हम चैप्टर पढ़ेंगे, फिर आप जो क्वेश्चन आंसर है उनको लिखेंगे। इति ओम शम।